स्वागत करता हूं दोस्तों आपका AmritKripa Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के उद्योगों के बारे में। दोस्तों भारत के उद्योग, सबसे पहले एक बात बता दूं आपको कि जब हम आज़ाद हुए, यानी कि भारत आज़ाद हुआ, तो आज़ादी के साथ हमें विभाजन गिफ्ट में मिला था, यूं कह सकते हो आप, ठीक है। और भारत के लिए ये बहुत ही बुरा था, ना केवल भारत की जनता के लिए, भारत के अर्थव्यवस्था के लिए भी ये विभाजन बहुत बड़ा था और इस विभाजन को भारत पचा गया। ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि भारत के लिए, ठीक है। दोस्तों जब भारत आज़ाद हुआ तो भारत के जो कच्चा माल उत्पादक क्षेत्र थे वो पाकिस्तान और बांग्लादेश में थे और मिलें हमारे यहाँ थी, यानी मिलें भारत में थी। और जो कपास उत्पादक क्षेत्र हो, चाहे अपना ये जो होता जूट उत्पादक क्षेत्र हो, ये सभी पड़ोसी देशों में थे, ठीक है। और गन्ना उत्पादक क्षेत्र भी, एक बहुत बड़ा गन्ना उत्पादक क्षेत्र भी पाकिस्तान में चला गया था। चावल उत्पादन का भी बहुत बड़ा क्षेत्र पाकिस्तान में चला गया था। तो भारतीय अर्थव्यवस्था को बहुत हानि हुई इस विभाजन से। तो दोस्तों अगर हम बात करते हैं भारत विभाजन से कौन सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ, तो भारत के विभाजन से प्रभावित होने वालों में एक तो था कृषि और एक था उद्योग, ठीक है। कृषि और उद्योग सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए थे, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं भारतीय पंचवर्षीय योजनाओं की, तो भारतीय पंचवर्षीय योजनाओं में जो पहली पंचवर्षीय योजना बनी अप्रैल 1951 में, ये पंचवर्षीय योजना कृषि को महत्व देने वाली थी। यानी भारत जब आज़ाद हुआ तो अचानक से बहुत ज़्यादा खाद्यान्न संकट आन पड़ा। उसकी एक वजह है कि बहुत बड़ा उपजा उपजाऊ क्षेत्र एक और पाकिस्तान में चला गया, दूसरी ओर पूर्वी पाकिस्तान या बांग्लादेश में चला गया और अचानक से भारत में भुखमरी जैसी स्थिति उत्पन्न होने लगी। तो भारतीय जो सरकार थी उस समय नेहरू जी, उन्होंने देखा कि यार पहली जो पंचवर्षीय योजना बन रही है वो कृषि पर ही आधारित होनी चाहिए कि किसी भी तरह से हमें खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि करनी है। खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि करेंगे तो उससे क्या होगा, खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि करने से हमारे जो जनसंख्या है, हमारे भारत की जो जनसंख्या है उसका पेट भरेगा और हम एक बहुत बड़े गृह युद्ध से बच जाएंगे। क्योंकि आपको पता है कि जो भूखा पेट होता है, खाली पेट होता है, खाली दिमाग होता है, ये शैतान का घर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू ने प्राथमिकता दी कि प्रथम पंचवर्षीय योजनाओं में कृषि को महत्व दिया जाए। ऐसे ही हम आते हैं दूसरी पंचवर्षीय योजना जो कि अप्रैल 1956 से रिलेटेड थी। तो दूसरी पंचवर्षीय जो योजना थी, दूसरी पंचवर्षीय योजना जो थी ना दोस्तों, ये दूसरी पंचवर्षीय योजना उद्योगों को बढ़ावा देने वाली थी।
उद्योगों को बढ़ावा देने वाली थी। अब अगर हम बात करते हैं इस पंचवर्षीय योजना से कि दूसरी पंचवर्षीय योजना में उद्योगों को बढ़ावा दिया गया, तो एक क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल से है। क्वेश्चन ये है कि भारत में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना से मानी जाती है? तो आपको आंसर देना है भारत में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत द्वितीय पंचवर्षीय योजना से मानी जाती है। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। ओके, अब दोस्तों एक और चीज पर हम बात करते हैं कि भारत में जब पहली औद्योगिक नीति बनी तो उस समय भारत में आ, मतलब आम चुनाव तो नहीं हुए थे, 1948 की बात है, ठीक है। और उस समय जो कांग्रेस थी वो ही भारत को संभाल रही थी। तो उस समय जो अध्यक्ष थे वो जवाहरलाल नेहरू थे और उन्होंने जो वित्त मंत्री बनाया वो विपक्ष से बनाया और वो थे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने जो भारतीय अर्थव्यवस्था की पहली आर्थिक नीति या हम कह सकते हैं भारत की पहली औद्योगिक नीति बनाई, वो औद्योगिक नीति बढ़ावा देने वाली थी मिश्रित अर्थव्यवस्था को। मिश्रित अर्थव्यवस्था, देखो ऐसा है कि अपना जो भारत है, भारत पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को भी देखे हुए था, साम्यवादी समाजवादी अर्थव्यवस्था को भी भारत ने देखा था, क्योंकि भारत बहुत ज़्यादा लेट जाके आज़ाद हुआ, 1947 में आज़ाद हुए हम, बहुत लेट 20वीं शताब्दी में आज़ाद हुए हम। आप देखो कितनी बड़ी बात है कि हम कितना वर्ष लेट, मतलब बहुत ज़्यादा लेट हम आज़ाद हुए 1947 में, ठीक है। अब ऐसे में भारत ने या यूँ कहो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने जो पहली अर्थव्यवस्था बनाई, सॉरी पहली जो औद्योगिक नीति बनाई, वो पहली औद्योगिक नीति किसको बढ़ावा देने वाली थी? पहली औद्योगिक नीति बढ़ावा देने वाली थी मिश्रित अर्थव्यवस्था को, ठीक है, ये ध्यान रखना है दोस्तों। अब मिश्रित अर्थव्यवस्था की बात हो गई, यहाँ पे कंफर्म हो गया, ठीक है। अब अगर हम देखते हैं अर्थव्यवस्था के बाद औद्योगिक जो विकास हुआ, होने लगा, वो कैसे कैसे होने लगा। दोस्तों औद्योगिक विकास की अगर हम बात करते हैं तो भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था के बावजूद उद्योगों का विकास जो सेठ लोग हैं, उद्योगपति हैं, पूंजीपति हैं, उन तक ही सीमित रह गया था। और भारत में आम इंसान या आम व्यक्ति अगर उद्योगों की स्थापना करना चाह रहा है तो उसको बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। दिक्कतों में जैसे मान लीजिए लाइसेंस प्रक्रिया का बहुत ही कठोर होना, ठीक है, उदारवाद का ना होना, तो ये सारी चीजें कि उद्योग व्यवस्था में या उद्योग स्थापना में रुकावट का काम कर रही थी। अब एक स्थिति आती है, एक स्थिति आती है भारत में जबरदस्त 1991 के समय की। ये 1991 के समय पीवी नरसिम्हा राव का शासनकाल था और उस समय हमारे वित्त मंत्री हुआ करते थे मनमोहन सिंह।
ठीक है, मनमोहन सिंह वित्त मंत्री हुआ करते थे दोस्तों। मनमोहन सिंह वित्त मंत्री थे और उस समय भारत एक बड़ी आर्थिक मंदी से गुजर रहा था, बहुत बड़ी आर्थिक मंदी मंदी से गुजर रहा था। हमारे पास ऐसा कहते हैं कि भारत में सिर्फ पंद्रह दिन का पैसा रह गया था, भारत में पंद्रह दिन का पैसा रह गया था और भारत की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से मंद हो गई थी और भारत दिवालिया होने के कगार पर खड़ा था। उस समय अटल बिहारी वाजपेयी ने अटल बिहारी वाजपेयी ने वित्त मंत्री मनमोहन सिंह को खरी खरी सुनाई, जबरदस्त सुनाया उन्हें। तो जो वित्त मंत्री मनमोहन सिंह थे उन्होंने अपना इस्तीफा देना उचित समझा और पीवी नरसिम्हा राव के पास पहुंचते हैं और कहते हैं कि ये लीजिए मेरा इस्तीफा, मैंने इस देश को डुबो दिया, मैं वित्त मंत्री रहने के लायक नहीं हूं। ऐसे में जो हमारे पीवी नरसिम्हा राव थे वो ये कहते हैं कि यार आपसे बेहतर वित्त मंत्री या आपसे बेहतर अर्थशास्त्री हमें भारत में और नहीं मिलेगा, तो आप ही इस अर्थव्यवस्था को संभालिए जहां पंद्रह दिन का पैसा बचा है, आप कुछ ऐसा करिए कि ये भारत जो डूब रहा है, जब भारत की अर्थव्यवस्था डूब रही है, इस अर्थव्यवस्था को पुनः बचाया जा सके। लेकिन हमारे जो मनमोहन सिंह है ना, वो नहीं मानते हैं कि नहीं, मैंने इसको डुबो दिया है, मैं अब इस्तीफा दूंगा और कोई उपाय मेरे पास नहीं है। ऐसे में फिर आप यकीन नहीं करेंगे, हमारे जो प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव, वो अटल बिहारी वाजपेयी जी को बुलाते हैं और अटल बिहारी वाजपेयी जो मनमोहन सिंह को खरी खरी सुनाते हैं, वहां आके बोलते हैं कि देखिए सर, पर्सनली मत लीजिए, ये मैंने आपको नहीं कहा है, ये आपकी नीतियों के लिए मैंने कहा है, ठीक है। फिर भी हमारे जो मनमोहन सिंह है वो नहीं मानते हैं। तब अटल बिहारी वाजपेयी एक बात कहते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी क्या कहते हैं? अटल बिहारी वाजपेयी कहते हैं एक ही बात, वो कहते हैं कि क्या आप ऐसे ऐसे कैप्टन बनना चाहते हैं क्या जो अपने डूबते हुए जहाज को छोड़कर चला जाए? क्या आप ऐसे कैप्टन बनना चाहते हैं कि आगे आने वाली पीढ़ियां ये पढ़ें कि एक मनमोहन सिंह था जो देश को डूबता हुआ छोड़कर झोला उठाकर चल दिया? ठीक है, क्या आप चाहते हैं कि आगे आने वाली पीढ़ियां आपको इस नजर से देखें या इस तरह से आपको किताबों में पढ़ें? ये बात है ना मनमोहन सिंह को लग गई, ठीक है, और लग गई और फिर वो दिमाग में लगाते हैं, माइंड करते कि हाँ यार ये तो मैंने सोचा ही नहीं, शायद यही सोचते होंगे जो मैं अब बात बता रहा हूं। तब उन्होंने कहा कि बिल्कुल नहीं, मैं ऐसा कैप्टन तो कभी भी नहीं बनना चाहूंगा जो अपने डूबते हुए जहाज को छोड़ के चला जाए, ठीक है, मैं इस डूबते हुए जहाज के साथ डूबना पसंद करूंगा। तब अटल बिहारी वाजपेयी ने उन्हें एक और बात कही कि ये पंद्रह दिन के लिए देश आपके हवाले, पंद्रह दिन के लिए ये देश आपके हवाले है, आप कुछ भी कीजिए, हमारा जो विपक्ष है वो आपको कुछ नहीं कहेगा, कुछ ऐसा करिए कि ये डूबता हुआ जहाज तिर जाए। तो अटल बिहारी वाजपेयी ने ये बातें कही और मनमोहन सिंह ने एक बहुत ही जबरदस्त निर्णय लिया। ये था दिन 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे का, और इस दिन मनमोहन सिंह ने भारतीय अर्थव्यवस्था में अपनाई तीन चीजें। एक तो अपनाई उदारीकरण, उदारीकरण, इसके अलावा एक अपनाया भूमंडलीकरण, भूमंडलीकरण, और एक अपनाया निजीकरण। अब दोस्तों ये है क्या? उदारीकरण होता है लिबरलिज्म, ठीक है, लिबरलिज्म को हम बोलते हैं उदारीकरण। एक होता है भूमंडलीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन, भूमंडलीकरण ग्लोबलाइजेशन। एक होता है निजीकरण यानी कि प्राइवेटाइजेशन, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करते हैं उदारीकरण के संदर्भ में कि उदारीकरण क्या है। वास्तव में मनमोहन सिंह ने देश का जो सोना था वो गिरवी रख दिया था इंग्लैंड को। इंग्लैंड को देश का सोना गिरवी रख दिया और भारत में 300 करोड़ का वो लोन लेकर आते हैं और ये उस समय फिर हम अपनाते हैं उदारीकरण, भूमंडलीकरण और निजीकरण को, ठीक है दोस्तों। उदारीकरण में क्या होता है? उदारीकरण में होता है कि उद्योग स्थापना में लाइसेंस प्रणाली को क्या बना दिया गया? लचीला। उद्योग स्थापना में लाइसेंस प्रणाली को लचीला बना दिया गया। मनमोहन सिंह की सरकार ने कहा, यानी पीवी नरसिम्हा राव की सरकार ने कहा कि आप उद्योग स्थापित कीजिए, आप उद्योग स्थापित कीजिए, हमें लाइसेंस से कोई मतलब नहीं है। आप लाइसेंस अगर नहीं मिल पा रहा है तो हम आपको ग्रेस पीरियड देंगे, हम आपके उद्योगों को लाइसेंस से फ्री कर देंगे। एग्जाम्पल के लिए चीनी उद्योग को लीजिए, चीनी उद्योग स्थापना के लिए पहले लाइसेंस लेना पड़ता था, आज आप बिना लाइसेंस के चीनी बना सकते हो, ठीक है। तो उदारीकरण में उद्योगों को लाइसेंस से मुक्त किया गया और भारत सरकार ने वर्तमान में, वर्तमान प्रेजेंट की हम बात करते हैं तो पांच ही उद्योग ऐसे छोड़े हैं जिनके लिए कंपलसरी लाइसेंस चाहिए। पांच ही उद्योग ऐसे रखे हैं जिनके लिए अनिवार्य लाइसेंस चाहिए। वह पांच उद्योग यहां पे मेंशन कर देता हूं, कौन-कौन से हैं ये, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं उद्योगों में तो सबसे पहला जो अभी अनिवार्य लाइसेंस के लिए है वो है तंबाकू। तंबाकू एवं इससे संबंधित उत्पाद, यानी तंबाकू और तंबाकू से रिलेटेड जितने भी उत्पाद हैं वो सारे किस में आएंगे? लाइसेंस वाले में आएंगे, इनको लाइसेंस अनिवार्य है, ठीक है। इसके अलावा फिर आता है अल्कोहल, अल्कोहल एवं सभी उत्पाद, यानी अल्कोहल और अल्कोहल से जुड़े हुए जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो सारे किस में आएंगे? दो नंबर यानी कि लाइसेंस में आएंगे, ठीक है, इनके लिए लाइसेंस अनिवार्य है। इसके अलावा फिर आता है एरोनॉटिक्स। एरोनॉटिक्स <clears throat> एरोनॉटिक्स क्या होता है? एरोनॉटिक्स होता है वायुयान निर्माण वगैरह, ठीक है। तो एरोनॉटिक्स वायुयान निर्माण वगैरह ये याद रखना है आपको, ठीक है। एरोनॉटिक्स हो गया। एरोनॉटिक्स के अलावा इसी में शामिल है electric and electronics, electric and electronics, ये हो गया तीसरा। फिर हम आते हैं चौथे पे। चौथे पे आता है रक्षा उपकरण, हथियार, गोला बारूद। रक्षा उपकरण, हथियार, गोला बारूद, ये चौथे नंबर पर आता है। और पांचवा नंबर जिसके लिए अनिवार्य लाइसेंस चाहिए वो है रसायन उद्योग, रासायनिक उद्योग, ठीक है, ये ध्यान रखना। तंबाकू एवं इससे संबंधित उत्पाद, अल्कोहल एवं इससे संबंधित उत्पाद, aeronautics, electrics and electronics, aeronautics और वो हो गया एरोनॉटिक्स जैसे मैंने आपको बताया था वायुयान निर्माण वगैरह। फिर आता है रक्षा उपकरण, रक्षा उपकरण के अलावा हथियार, गोला बारूद, ये सभी। इसके बाद रासायनिक उद्योग, रासायनिक उद्योग में जैसे दिया सलाई वगैरह हो गया, पैकेजिंग फूड हो गया, ये सारे रासायनिक ड्रग्स इंडस्ट्री, ड्रग्स मतलब दवा वगैरह निर्माण हो गया, ये सारा किस में आता है? रासायनिक उद्योगों की कैटेगरी में आता है, ठीक है ना, ये चीज ध्यान में रखनी है। ओके, तो ये तो बात हो गई उदारीकरण के लिए। तो मनमोहन सिंह ने एक प्रक्रिया अपनाई जिसको हम कहते हैं उदारीकरण, दूसरा अपनाया भूमंडलीकरण। भूमंडलीकरण यानी कि ग्लोबलाइजेशन। भूमंडलीकरण के अंतर्गत आप जानते हैं कि विदेशी जो कंपनियां थी उनके दरवाजे, उनके दरवाजे क्या, भारत के दरवाजे उनके लिए खोल दिए गए। भारत में विदेशी कंपनियों का आगमन हुआ। और आप सोचो, विदेशी कंपनियां यानी ब्रांड ही तो भारत में आया ना, ब्रांड ही भारत में आया है और वर्कर्स तो कहां से मिलेंगे, भारत से ही मिलेंगे, क्योंकि पॉपुलेशन जो है वो सबसे ज्यादा कहां पे, भारत में। तो ब्रांड आए, वर्कर्स जो अपने को मिले वो कहां मिले, भारत को मिले, यानी कंप्लीटली जॉब किसे मिला, भारतीयों को मिला इन कंपनीज में। ठीक है, ये ध्यान रखना। तो भूमंडलीकरण से भारत को ही लाभ हुआ और भारतीय लोगों के जेबों में पैसा आने लगा। फिर बात आती है निजीकरण की। निजीकरण होता है प्राइवेटाइजेशन। निजीकरण प्राइवेटाइजेशन का मीनिंग यहां पर यह है कि जितने भी उद्योग धंधे हैं उनको इस तरह से रख दिया कि वो ना केवल सार्वजनिक क्षेत्र में स्थापित हो सकते हैं बल्कि वो निजी क्षेत्र में भी स्थापित किए जा सकते हैं। तो उद्योगों को इस तरह से कैटेगरी में रख दिया। निजीकरण का मतलब ये नहीं है कि एक अमुक सरकारी कंपनी है, इस सरकारी कंपनी को उठा के बेच दिया, नहीं, ऐसा नहीं है। निजीकरण जो है वो निजीकरण क्या है यहाँ पे कि अब ये अमुक उद्योग सरकारी क्षेत्र के साथ-साथ निजी क्षेत्र में भी स्थापित किया जा सकता है। तो इसका उद्देश्य या इसका अर्थ ये होता है। तो निजीकरण। अब अगर एक क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत में, भारत में एकमात्र ऐसा उद्योग बता दीजिए अभी प्रेजेंट में कि जो केवल सार्वजनिक क्षेत्र में ही स्थापित हो सकता है, भारत के बाकी जितने भी उद्योग हैं उन सबको निजी क्षेत्र के लिए खोल दिया गया है, वो सारे निजी क्षेत्र के लिए बन चुके हैं, यानी अब निजी क्षेत्र में भी वो उद्योग धंधे स्थापित किए जा सकते हैं। तो अगर हम बात करते हैं भारत में कि कौन सा उद्योग ऐसा है जो केवल और केवल सार्वजनिक क्षेत्र में ही आ सकता है, तो वो उद्योग है अभी वर्तमान में परमाणु ऊर्जा। और परमाणु ऊर्जा में उपयोग में आने वाले जो प्रोडक्ट हैं वो सारे, ठीक है। तो इस तरह से ये तो हो गए अनिवार्य लाइसेंस वाले इंडस्ट्री और ये हो गई परमाणु ऊर्जा जिसका निजीकरण अभी तक नहीं किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों यहां पे ये जो 24 जुलाई 1991 का दिन है, भारतीय अर्थव्यवस्था में क्रांतिकारी परिवर्तन का दिन दिन है। पूरा आमूल चूल परिवर्तन हो गया, पूरा जो उद्योग भारत में जहां बंद हो रहे थे, ठीक है, और ऐसी स्थिति में भारत में उद्योगों को नई आशा मिलती है और नए सिरे से वो खड़े होते हैं और जबरदस्त उद्योगों की स्थापना होती है। और ये दिन जो 24 जुलाई का दिन है, सरकार किसी की भी हो, 24 जुलाई के दिन मनमोहन सिंह को जरूर से याद किया जाता है, ठीक है। ये याद रखना है, उदारीकरण, भूमंडलीकरण और निजीकरण, ये 24 जुलाई के दिन की बात है और इस दिन मनमोहन सिंह को जरूर याद किया जाता है। तो इस तरह से भारत में उद्योगों की स्थापना को बल मिला और जो डूब रहा था ना जहाज, वो फिर से तैरने लगा और तैरने क्या लगा, दौड़ने लगा। मनमोहन सिंह ने इस डूबते हुए जहाज को संभाला और दौड़ा दिया, समुद्र पे इसे दौड़ा दिया, समुद्र अथाह समुद्र में दौड़ा दिया और विश्व के सामने इसे खड़ा कर दिया कि हम भी कुछ हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से हमारे भारत में उद्योगों की जो स्थापना थी वो स्थापना फिर आम जो क्षेत्र हैं यानी सामान्य जो पब्लिक क्षेत्र है वहां पे भी उद्योगों की स्थापना होने लगी। अब दोस्तों यहाँ पर हम उद्योगों को डिवाइड करते हैं यहाँ पे कच्चा माल के आधार पर। उद्योगों को डिवाइडेशन की बात आ जाती है तो उद्योगों का डिवाइडेशन करते हैं हम कच्चा माल के आधार पर, ठीक है। कच्चा माल के आधार पर उद्योगों का डिवाइडेशन करते हैं और सबसे पहले हम लेते हैं कृषि आधारित उद्योग। कृषि आधारित उद्योग, तो अपन बात कर रहे हैं कृषि आधारित उद्योगों की। तो कृषि आधारित उद्योगों में सबसे पहले हम लेते हैं हमारा सूती वस्त्र उद्योग, ठीक है। सूती वस्त्र उद्योग दोस्तों, सूती वस्त्र उद्योग भारत का एक आधारभूत उद्योग है, एक मूलभूत उद्योग है। ये भारत में सबसे ज्यादा रोजगार प्रदान करने वाला उद्योग है। अगर हम बात करते हैं कि भाई कृषि के बाद सबसे ज्यादा रोजगार अगर कोई उद्योग प्रदान करता है तो वो यही है सूती वस्त्र उद्योग। अब सूती वस्त्र उद्योग भी दो तरह का होता है, एक होता है पावर लूम और एक होता है हैंडलूम। यानी कि कृषि आधारित उद्योगों में अभी हम बात कर रहे हैं सूती वस्त्र उद्योगों पे, सूती वस्त्र उद्योगों पे, ठीक है। तो सूती वस्त्र उद्योग को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक हैंडलूम और एक पावर लूम। हैंडलूम और पावर लूम, ठीक है। अब यहां पर हम बात करें कि आप सोच रहे हैं अगर कि हैंडलूम क्या है, पावर लूम क्या है, तो ये जो लूम है ना, L double O M loom, loom का मीनिंग होता है करघा। करघा, करघा का मतलब होता है, करघा का मतलब होता है वह मशीन जिससे कपड़े की बुनाई की जाती है। तो वो हम बात कर रहे हैं करघा की। तो यहाँ पे हैंडलूम यानी कि एक हाथ से चलने वाला करघा और एक पावर लूम यानी मशीनों से चलने वाला करघा। यदि हम बात करते हैं कि सूती वस्त्र हमें सबसे ज्यादा रोजगार देते हैं, अगर कोई पूछे कि सूती वस्त्रों में सबसे ज्यादा कौन रोजगार देता है, तो सूती वस्त्रों में सबसे ज्यादा रोजगार देते हैं हमें हैंडलूम्स, ठीक है ना, ये ध्यान रखना है। हैंडलूम्स हमें सबसे ज्यादा रोजगार देते हैं। अब कोई पूछता है कि हैंडलूम सबसे ज्यादा कहां पर स्थापित हुए हैं, तो दोस्तों हैंडलूम सबसे ज्यादा असम में स्थापित हुए हैं, ध्यान रखना है इस बात को। फिर कोई पूछे कि पावर लूम भारत में सबसे ज्यादा इंडस्ट्री कहां है, तो पावर लूम यानी मशीनों से सबसे ज्यादा कपड़ा जहां बनता है वो है महाराष्ट्र।
महाराष्ट्र। अब दोस्तों यहाँ पे हैंडलूम के विकास की हम बात करते हैं। हैंडलूम विकास की कहने का अर्थ है कि जब भारत में सबसे बड़ी जनसंख्या भाई अगर कृषि के बाद जुड़ी है तो वो हैंडलूम में जुड़ी है। तो भारत सरकार कुछ ना कुछ तो ऐसा करेगी ना जिसमें जो हथकरघा उद्योग से जुड़े हुए जो श्रमिक हैं उनका विकास हो सके। तो ऐसे में एक बहुत ही शानदार फैसला 2006 में लिया गया था 28 जून को। 28 जून 2006 को एक बहुत ही शानदार फैसला लिया और इस फैसले के अंतर्गत भारत में या भारत सरकार ने जारी किया हैंडलूम मार्का, हैंडलूम मार्का जारी किया। अब ये हैंडलूम मार्का क्या होता है? हैंडलूम मार्का होता है एक्चुअल में जैसे ये टैग मान लीजिए, टैग जैसे आप गोल्ड खरीदते हैं तो गोल्ड पे बीआईएस का टैग आता है, बीआईएस का टैग आता है, वैसे ही हैंडलूम के लिए, हैंडलूम उद्योगों को प्रमोट करने के लिए भारत सरकार ने जून 2006 में हैंडलूम मार्का डिक्लेयर किया। अब हैंडलूम मार्का को समझाने के लिए अपन एक एग्जाम्पल ले सकते हैं। कैसे? जैसे मान लो एक व्यक्ति है, वो व्यक्ति क्या करता है, अपने रेहड़ी पे या आप देखते होंगे आप के क्षेत्रों में, मोहल्लों में पोटली साइकिल पे या बाइक पे पोटली बांधकर, कपड़ों को बांधकर बेचने के लिए आते हैं, है ना, ये देखा होगा आपने। तो अब अगर हम बात करते हैं कि जैसे मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है, वो लेकर आता है और आपके सर्दियों में आपके पास आ रहा है और एक हैंडमेड शॉल लेकर आया है, बाइक पे आया है बेचने के लिए और हैंडलूम शॉल बना हुआ, हाथ से निर्मित बना हुआ एक शॉल लेकर आया है, ठीक है। शॉल बड़ा खूबसूरत है, यहाँ पे एक पिंक कलर का शॉल है, बाइयों को ज्यादा ही पसंद आता है, और यहाँ पे एक टेडी बियर बना हुआ है, ठीक है। और फिर क्या हुआ कि आपको ये शॉल पसंद आ गया, तीन चार जनी मिल गई और बोल रही है उसको कि कितने का दिया, एग्जाम्पल है, तो यहाँ आपको वो ये जो शॉल वाला कहता कि आठ सौ रुपए का दिया, ठीक है। अब आपको ये शॉल पसंद आ गया, अब इस पे ये हैंडमेड है, उसने आपको बता भी दिया कि ये हैंडमेड है, लेकिन उस पे कोई मार्का नहीं है कि ये हैंडमेड है, भारत सरकार का कोई टैग नहीं है इस पे। तो आप क्या करते हैं, आप ये करते हैं कि बताया है 800 का और आप कहते हैं कि भाया 1200 रुपए के तीन दे दे, हम तीन ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ कहाँ पे 2400 रुपए बनने चाहिए थे उसके, और आप सीधा हाफ रेट में करते कि भैया 1200 रुपए का देना है तो तीन दे दे, ठीक है। तो ऐसे में उसको पूरा मेहनताना या पूरा जो उसको वेजेज है, उसका पूरा जो मूल्य है वो उसे नहीं मिल पाया, ठीक है, नहीं मिला ना। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, वो बेचारा दे भी देता है। क्यों दे देता है? क्योंकि वो जल्दी से जल्दी अपना जो भार है, अपना वजन है, वो हल्का करना चाहता है, ठीक है। तो ऐसे में वो दे भी देता है। बट अगर यूं मान लो कि अगर इस शॉल के ऊपर भारत सरकार का हैंडलूम मार्का लगा है, ठीक है, हैंडलूम मार्का लगा है, तो आपके मन में इस शॉल के प्रति थोड़ी वैल्यू बढ़ जाती है। ठीक है, ऐसी स्थिति में आप उसको ये नहीं कहते कि भाई बारह सौ रुपए के तीन दे दे, आप फिर ये कहेंगे कि आठ तीन चौबीस हो रहे हैं, तो वो आप कहते हैं अपने आप से कि भैया दो हजार के तीन दे दो। ठीक है, और ऐसे में उसे भी बेनिफिट मिलता है और यहाँ पे वो लाभ की स्थिति में रहता है। तो हैंडलूम मार्का 28 जून 2006 को बनाया गया और इस हैंडलूम मार्का को जो हथकरघा उद्योग वाले हैं वो परचेज करते हैं। जैसे बीआईएस हॉलमार्क लेना पड़ता है, वैसे ही ये हमारा जो हैंडलूम मार्का है वो परचेज करना पड़ता है। ठीक है, तो दोस्तों अभी हम बात कर रहे हैं हमारे हस्त जो उद्योग है, हैंडमार्क हैंडलूम्स जो इंडस्ट्री है उनके बारे में। तो अभी जैसे हमने लास्ट बात की थी कि हैंडलूम इंडस्ट्री का सबसे ज्यादा विकास असम में हुआ है। अब हम बात आती है पावर लूम पे, हम बात करते हैं पावर लूम। दोस्तों पावर लूम इंडस्ट्री का सबसे ज्यादा विकास हुआ है भारत के महाराष्ट्र में, या यूं कहें भारत के जो तटवर्ती राज्य हैं ना, तटवर्ती राज्य, तटवर्ती राज्य की हम बात करते हैं कौन से, देखो ये अपना भारत हो गया, ये भारत हो गया। अब यहां अगर हम बात करें कि भारत के लिए तटवर्ती राज्य कौन, तो यहां से देखो गुजरात, गुजरात के अलावा फिर महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के अलावा गोवा, गोवा के बाद कर्नाटका, कर्नाटक के बाद केरला, केरला के बाद इधर तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद उड़ीसा, उड़ीसा के बाद वेस्ट बंगाल। ठीक है, तो ये हमारे तटवर्ती राज्य हैं। अब एक क्वेश्चन बनता है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ये कई एग्जाम में आया हुआ भी है। क्वेश्चन को सुनना अच्छे से और रिप्लाई करने की कोशिश करना। मुझे आप पता तो नहीं लगेगा कि आप में से किसने रिप्लाई किया है, बट आप फिर भी अपने मन में संतुष्ट हो जाना कि हाँ मैंने रिप्लाई किया। क्वेश्चन आता है कथन और कारण का। कथन, तो पहले हम कथन लिख देते हैं कि क्या कथन है और इस पे क्या क्वेश्चन बनता है। तो जो कथन है वो कथन ये है क्या कि भारत में सूती वस्त्र उद्योगों का, सूती वस्त्र उद्योगों का का सर्वाधिक विकास, सर्वाधिक विकास सागर तटीय क्षेत्रों में हुआ है, सागर तटीय क्षेत्रों में हुआ है। ये तो है कथन। अब इसका आता है कारण। कारण, कारण देते हैं कि सागरीय तटीय जलवायु, सागर तटीय जलवायु जलवायु नम होती है। ये लो, ये क्वेश्चन बन गया, कथन हो गया और कारण हो गया। अब दोस्तों इसके आंसर कैसे आते हैं? इसके आंसर ऐसे आते हैं, का, कथन कारण दोनों सही एवं कारण कथन की सही व्याख्या करता है। एक ऑप्शन ऐसे बनता है। दूसरा ऑप्शन बनता है कथन कारण दोनों सही एवं कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता है। तीसरा ऑप्शन बनता है कथन सही कारण गलत। चौथा ऑप्शन बनता है कथन गलत कारण सही। अब आपको अपने मनों में इसको आंसर देना है, मैं आपको देख नहीं सकता आ, कि आपने क्या आंसर दिया क्या नहीं दिया है, बट आप इसका मनों में अपने मन में आंसर देना कि इसका आंसर क्या होना चाहिए कि कथन सही है। पहले बात तो ये देखो कि कथन सही है क्या, तो बिल्कुल जैसा अभी मैंने आपको बताया कि भारत में उद्योगों का जो विकास हुआ है वो तटवर्ती राज्यों में सबसे ज्यादा हुआ है। भारत में उद्योगों का विकास तटवर्ती राज्यों में सबसे ज्यादा हुआ है, एक बात ठीक है। और ये जो राज्य हैं ये हैं गुजरात अग्रणी, महाराष्ट्र हो गया, गुजरात हो गया, तमिलनाडु हो गया, ये काफी आगे रहते हैं सूती वस्त्र उत्पादन में, ठीक है। तो ये हो गए। अब तो कथन तो सही है, फिर हमने बात करी कि कथन के अलावा कारण, कि कारण सागर तटीय जो जलवायु होती है वो नम होती है। तो दोस्तों यहाँ ये सागरीय जलवायु की नमी का कपड़ा उद्योगों से क्या कनेक्शन है, ये कनेक्शन आपको जोड़ना है। अगर आपने ये कनेक्शन जोड़ दिया तो आंसर भी निकल गया। कनेक्शन क्या है एक्चुअल में, धागा, सूती धागा क्या होता है, फाइबर होता है। सूती धागा रेशा होता है, फाइबर होता है, और जो सागर की नमी होती है ना, उस नमी को ये सोख लेता है, सागर की नमी को सोख लेता है। सागर की नमी को सोखने के बाद हमारा ये जो धागा है मजबूत हो जाता है, धागा मजबूत हो जाता है। और मजबूत होने के कारण, क्योंकि पानी पी लेता है ना, पानी पीने से फाइबर क्या हो जाते हैं, मजबूत हो जाते हैं, रेशा मजबूत हो जाता है। और ऐसे में कपड़ा बुनते समय बार बार में धागा टूटता नहीं है। तो सबसे बड़ी बात यह है इसके लिए, तो ये चीज ध्यान रखनी है ना। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा कथन कारण दोनों सही, कथन एवं कारण दोनों सही एवं कारण कथन की, कथन की सही व्याख्या, सही व्याख्या करता है, कारण कथन की सही व्याख्या करता है, ठीक है ना। ये इसका आंसर हुआ। कथन भी सही है, कारण भी सही है, और कारण कथन की व्याख्या भी सही से करता है, ठीक है। ये चीज ध्यान रखनी है अपने को। तो अब हम बात करते हैं भारत में जो पहला उद्योग आया और जो उद्योगों के सबसे ज्यादा संकेंद्रण है उनके बारे में।
ठीक है दोस्तों, यहां अपन बात करते हैं भारत में सूती वस्त्र उद्योगों के संकेंद्रण पे। तो अगर हम देखें भारत में सूती वस्त्र का पहला उद्योग कहां पे आया, तो इसके लिए अपने को चलना होगा वेस्ट बंगाल। ठीक है, तो अपन आगे वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में 1818 में एक स्थान पड़ता है फोर्ट ग्लोस्टर, फोर्ट ग्लोस्टर, और ये फोर्ट ग्लोस्टर पड़ता है कोलकाता में। सन 1818 में फोर्ट ग्लोस्टर कोलकाता में भारत का पहला सूती वस्त्र उद्योग स्थापित हुआ था। ठीक है, ये चीज ध्यान में रखनी है। तो अब ये जो भारत का पहला सूती वस्त्र उद्योग था, बट ये आधुनिक नहीं था। तो अगर कोई पूछे कि भारत का पहला आधुनिक सूती वस्त्र कब आया, तो इसके लिए अपने को चलना होगा मुंबई में। और मुंबई में भारत का पहला सूती वस्त्र उद्योग स्थापित हुआ 1854 में। 1854 में, और स्थापित करने वाले थे व्यक्ति कावस जी एन डाबर। कावस जी एन डाबर, ये कावस जी एन डाबर के द्वारा भारत का पहला सूती वस्त्र उद्योग अस्तित्व में आया था। ठीक है ना, ये चीज ध्यान में रखनी है। तो इस तरह से पहला सूती वस्त्र उद्योग अस्तित्व में आ गया। ओके, अब हम बात करते हैं कि भारत में सूती वस्त्र उद्योगों का संकेंद्रण कहाँ है। ठीक है, संकेंद्रण का मीनिंग आप समझते हैं ना, क्लस्टिंग। क्लस्टिंग मतलब समूहन। ठीक है, तो संकेंद्रण कहाँ है, तो इसके लिए अपने को सबसे पहले सबसे सबसे ज्यादा संकेंद्रण है महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा उद्योगों का संकेंद्रण मिलता है मुंबई में। ठीक है, मुंबई को हम क्या कहते हैं, कॉटन पॉलिस कहते हैं। मुंबई कहलाता है सूती वस्त्रों की राजधानी, सूती वस्त्रों की राजधानी, सूती वस्त्रों की राजधानी कहलाता है मुंबई। ठीक है, ये ध्यान रखना है, सूती वस्त्रों की राजधानी है। और इसको इंग्लिश में भी पूछ लिया जाता है, तो इंग्लिश में इसे कहा जाता है कॉटन पॉलिस। कॉटन पॉलिस, सूती वस्त्रों की राजधानी कॉटन पॉलिस। ठीक है ना, तो ये चीज ध्यान में रखनी है। इसे हम कहते हैं कॉटन पॉलिस, सूती वस्त्रों की राजधानी। कावस जी एन डावर के द्वारा ये स्थापित, सॉरी, ये पहला आधुनिक स्थापित किया गया था, बट मुंबई में उद्योगों का सबसे ज्यादा संकेंद्रण है, इसलिए हम इसको कॉटन पॉलिस की संज्ञा दे देते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट, महाराष्ट्र में मुंबई के अलावा अगर हम स्थानों को खोजें तो महाराष्ट्र में मुंबई के अलावा जैसे है कोल्हापुर, शोलापुर, पुणे, थाने, ये कुछ बड़े केंद्र हैं जहां पे आपको सूती वस्त्र उद्योगों का जाल देखने को मिलता है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब इसके अलावा महाराष्ट्र के अलावा हम सेकंड स्थान पर चलते हैं तो सेकंड होता है गुजरात। गुजरात में सूती वस्त्र उद्योगों का सबसे ज्यादा संकेंद्रण अगर हम देखते हैं तो गुजरात में सूती वस्त्र उद्योगों का संकेंद्रण सबसे ज्यादा मिलता है अहमदाबाद में। अहमदाबाद सूती वस्त्र उद्योगों का सबसे ज्यादा संकेंद्रण मिलता है गुजरात में अहमदाबाद में। अहमदाबाद को हम कुछ नाम देते हैं तो जैसे अहमदाबाद को कहा जाता है भारत का मैनचेस्टर, भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है और अहमदाबाद को ही पूर्व का बोस्टन भी कहा जाता है, पूर्व का बोस्टन। ठीक है, तो भारत का मैनचेस्टर कहलाता है अहमदाबाद और पूर्व का बोस्टन कहलाता है अहमदाबाद। अगर आप ये सोच रहे हैं कि बोस्टन क्या है, मैनचेस्टर क्या है, तो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूं कि ये क्या है। तो भारत मैनचेस्टर पे हम चलते हैं सबसे पहले। मैनचेस्टर, मैनचेस्टर दोस्तों इंग्लैंड का एक शहर है। मैनचेस्टर इंग्लैंड का एक शहर है और ये अपना जो मैनचेस्टर है ना, ये सूती वस्त्रों के उत्पादन के लिए जाना जाता है। सूती वस्त्रों के उत्पादन के लिए जाना जाता है, इसलिए हम इसे मैनचेस्टर की तुलना हम करते हैं विश्व में कहीं भी जहां सूती वस्त्रों का अच्छा उत्पादन होता है उसकी तुलना हम करते हैं, तो भारत का मैनचेस्टर कहते हैं। इसके अलावा अगर हम जाने कि बोस्टन क्या होता है, तो बोस्टन है यूएसए का एक शहर, ठीक है ना। मैनचेस्टर ग्रेट ब्रिटेन का शहर है और बोस्टन यूएसए का शहर है, जो जाना जाता है सूती वस्त्रों के उत्पादन के लिए। और इस वजह से बोस्टन की तुलना और मैनचेस्टर की तुलना विश्व के अन्य जो प्रदेश हैं उनसे की जाती है, राइट ना। तो दोस्तों ये चीज अपने को दिमाग में बैठा के रखनी है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि गुजरात में और अहमदाबाद के अलावा और कौन है। तो गुजरात में अहमदाबाद के अलावा जैसे भावनगर है, लिख देता हूं मैं, भावनगर है, जूनागढ़ है, सूरत, सूरत बहुत फेमस है, सूरत सूती वस्त्र उद्योगों के लिए और इसके अलावा फेमस है नगीनों व्यवसाय के लिए, तो सूरत काफी फेमस हो गया। इसके बाद दोस्तों महाराष्ट्र के बाद तीसरा नंबर आता है तमिलनाडु का। हम तमिलनाडु पर आते हैं और तमिलनाडु में एक स्थान है कोयम्बटूर। तमिलनाडु में एक स्थान है कोयम्बटूर।
कोयम्बटूर। दोस्तों कोयम्बटूर जो है ना, इसको दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है, तमिलनाडु में है, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहते हैं इसे। इसके अलावा यहाँ पे कोयम्बटूर को अगर अपन देखें तो कोयम्बटूर के कुछ और भी, कोयम्बटूर के अलावा तमिलनाडु में कुछ और भी स्थान हैं, जैसे जैसे यहाँ कोयम्बटूर में आपको मिल जाता है, कोयम्बटूर के अलावा यहाँ पे मिल जाता है तमिलनाडु में तिरुचिरापल्ली, तिरुचिरापल्ली, ठीक है, तिरुचिरापल्ली हमें मिल जाता है कोयम्बटूर के अलावा। इसके अलावा मदुरई, मदुरई, तिरुचिरापल्ली और मदुरई ये कोयम्बटूर के अलावा स्थान हैं जो सूती वस्त्र उत्पादन के लिए जाने जाते हैं। फिर हम आते हैं यूपी में, यूपी, यूपी में हम आते हैं तो स्थान आता है नागपुर। नागपुर दोस्तों जो नागपुर है, नागपुर क्या सॉरी कानपुर, नागपुर तो महाराष्ट्र में ही है, कानपुर, कानपुर जो आता है, कानपुर को कहते हैं उत्तर भारत का मैनचेस्टर, उत्तर भारत का मैनचेस्टर, उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है कानपुर को, ठीक है। इसके अलावा यूपी में और भी स्थान हैं, यूपी में और भी स्थान है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ कानपुर है, इसमें है आगरा, अलीगढ़, मोदीनगर, वाराणसी, ठीक है। वाराणसी को बनारस बोलते हैं, बनारस का रेशम उद्योग बहुत फेमस है, तो बनारसी साड़ी है ना। तो आगरा, अलीगढ़, मोदीनगर, वाराणसी, वाराणसी, बनारस और काशी ये एक ही बात है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना है। तो काफी फेमस है। लखनऊ, लखनऊ की चिकन की कढ़ाई जो है वो काफी फेमस है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखना है यूपी। अब दोस्तों इसके अलावा अपना जो राजस्थान है ना वो भी पीछे नहीं है, राजस्थान भी पीछे नहीं है। अब राजस्थान में अपना जो स्थान है भीलवाड़ा, ये भीलवाड़ा बहुत ही फेमस हो चुका है इन दिनों, ठीक है। भीलवाड़ा को भारत सरकार के उद्योग मंत्रालय ने एक दर्जा दिया है, भीलवाड़ा को एक दर्जा मिला है, और भीलवाड़ा को जो दर्जा मिला है वो है दर्जा है town of, town of export, town of export excellence, excellence for textile, Town of export excellence for textile, ये दर्जा मिला है भीलवाड़ा को, मिला है 2009 में, ठीक है। और इसको हिंदी में हम क्या लिखते हैं, हिंदी में लिखते हैं वस्त्र निर्यातक सिटी, वस्त्र निर्यातक सिटी कहते हैं, town of export excellence for textile, ये हिंदी में कहलाता है वस्त्र निर्यातक सिटी, ठीक है ना। तो और भीलवाड़ा को ये दर्जा भारत सरकार ने दिया है, राजस्थान गवर्नमेंट ने नहीं, ध्यान रखना है। तो आप देख लो कि कितना बड़ा दर्जा इसे मिल गया भीलवाड़ा को। इसके अलावा दोस्तों अगर हम और बात करते हैं भीलवाड़ा के अलावा एक और क्वेश्चन इसमें ऐड करते हैं, वो है town of, town of export excellence for handicraft, town of export excellence for handicraft. तो ये जो दर्जा है ना, town of export excellence for handicraft, ये दर्जा किसको मिला है पता है आपको? जोधपुर को। जोधपुर, ये भी भारत सरकार ने दिया है, राजस्थान सरकार ने नहीं। Town of export excellence for handicraft, इसको अगर हिंदी में लिखें तो इसका हिंदी में होगा हस्त शिल्प निर्यातक सिटी, हस्तशिल्प निर्यातक city, town of export excellence for handicraft, और हिंदी में हो गया इसका हस्तशिल्प निर्यातक सिटी जोधपुर, राइट ना। ये चीज ध्यान में रखनी है आपको। ओके फ्रेंड्स, तो ये बात हुई हमारे सूती वस्त्र उद्योगों के लिए। अब इसमें एक चीज और हम जोड़ देते हैं, क्या अगर कोई पूछे कि सूती वस्त्रों के उत्पादन में भारत का स्थान, तो दोस्तों ध्यान रखना है सूती वस्त्र उत्पादन में चीन के बाद भारत का ही दूसरा स्थान है। इसके अलावा रेडीमेड जो सूती वस्त्र हैं, सिले सिलाई जो सूती वस्त्र हैं, उनमें आ, अपना भारत का पहला स्थान है, क्योंकि वर्कर्स अपने पास हैं, ठीक है ना। तो याद रखना है कपड़ों के मामले में हम अग्रणी हैं, है ना, मतलब टॉप सेकंड है। और टॉप सेकंड क्या, आने वाले समय में हम टॉप पर ही होंगे, क्योंकि पॉपुलेशन संसाधन हमारे पास है, जनसंख्या संसाधन हमारे पास है। चीन तो बूढ़ा होता जा रहा है, ठीक है ना। तो ये कृषि आधारित सबसे बड़ा उद्योग था जिसकी हमने बात करी, ये था सूती वस्त्र उद्योग, ठीक है दोस्तों। इस वीडियो में तो अभी हम इतनी ही बात करेंगे, फिर अगले वीडियो में कृषि आधारित जो अन्य जो उद्योग हैं उनकी हम बात करेंगे। कंटिन्यू साथ रहने के लिए थैंक यू, जय हिंद।